So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 26 फरवरी के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में किसने छठे Hollywood critics association film awards में सर्वश्रेष्ठ अंतरराष्ट्रीय फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो आंसर होगा आर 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 ने। तो एस एस राजामौली के निर्देशन में बनी है आर आर आर, जिसने छठे Hollywood critics association film awards में सर्वश्रेष्ठ अंतरराष्ट्रीय फिल्म का पुरस्कार जीता है। और इसी से संबंधित अगर कुछ और Current Affairs में आपको रिवाइज कराऊं तो अभी हमने पढ़ा था Dada Saheb Phalke international film festival awards में international film of the year का पुरस्कार जीता आर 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 ने। अभी जनवरी 2023 में हमने पढ़ा था क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड्स 2023 में आर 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 मूवी ने दो पुरस्कार जीते थे, एक सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा के लिए और दूसरा सर्वश्रेष्ठ गीत है ना जो इसका नाटू नाटू उसके लिए। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था सबसे इंपॉर्टेंट गोल्डन ग्लोब्स अवार्ड्स में नाटू नाटू ने बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड जीता था। और फिर हमने पढ़ा था 50वें सैटर्न अवार्ड्स में बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म का पुरस्कार जीता आर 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 ने। और एस एस राजामौली ने आर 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 मूवी के लिए ही New York film critics circle में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड जीता था। तो अभी इस मूवी ने कई सारे अवार्ड जीते और जितने भी जीते मैंने इस प्रश्न में आपको सारे रिवाइज करवा दिए, तो ये आप ध्यान रखना। बढ़ते आगे, चलिए फिर बताइए, संगीत नाटक अकादमी की स्थापना ये किस वर्ष की गई थी? तो आंसर होगा 1952 में। अब आपको लगेगा ये STATIC प्रश्न हो गया एक तरह से, इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं आपके। अभी ये न्यूज में है इसलिए मैंने प्रश्न को इस तरह से मॉडिफाई कर दिया कि आपका STATIC पार्ट भी कवर हो जाए और Current Affairs का पार्ट भी। देखो जानते हैं इसके बारे में। पहले तो हमने कहा संगीत नाटक अकादमी की जो स्थापना है ये 31 मई उन्नीस सौ बानवे में की थी। किसने की थी? शिक्षा मंत्रालय ने की थी। और ये जो अकादमी है ये संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार देती है, जिसे अकादमी पुरस्कार के रूप में भी जाना जाता है। और ये प्रदर्शन कला के क्षेत्र में लोगों को दिया जाने वाला सर्वोच्च भारतीय सम्मान है। इसमें पुरस्कार के रूप में अब 1 लाख रुपए दिए जाते हैं, ये आप ध्यान रखना। और ये संगीत, नृत्य, रंगमंच और कठपुतली के प्रदर्शन कला क्षेत्र में ये सम्मान दिया जाता है। अब हम अभी इसे क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि अभी हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने नई दिल्ली में वर्ष 2019, 2020 और 2021 के लिए संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप और पुरस्कार प्रदान किए हैं। 8 व्यक्तियों को तो संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप दी गई है और 128 कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला है। अच्छा, मैं अगर आपसे पूछूं कि साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी भाषा में अभी किसको दिया गया, तो आंसर होगा बद्री नारायण को, उनके काव्य तुमड़ी के शब्द के लिए। और अंग्रेजी का मिला अनुराधा रॉय को, उनके novel all the lives we never lived के लिए। और साहित्य अकादमी पुरस्कारों की अगर आप पूछो कि ये सबसे पहले कब दिए गए थे, तो 1955 में। चलो दो प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा कि साहित्य अकादमी पुरस्कार कितनी भाषाओं में दिए जाते हैं और ज्ञानपीठ पुरस्कार ये कितनी भाषाओं में दिए जाते हैं। और मैं कई बार daily current affairs वाली क्लास में कई बार आपको ये प्रश्न बता चुका हूं। अभी आपको याद हो तो एक असमिया कवि थे जिन्हें छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, उनका निधन हो गया। चलो उनका नाम भी बताओ, उनका नाम क्या था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए मैंने आपसे पूछा, बताओ। अभी हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में मैनहोल की सफाई के लिए बड़े पैमाने पर रोबोटिक्स तकनीक का उपयोग करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया? तो आंसर होगा केरल। तो अभी केरल सरकार ने 24 फरवरी को केरल के त्रिशूर जिले के गुरुवयूर शहर में सीवेज को साफ करने के लिए रोबोटिक स्कैवेंजर, जिसका नाम है बैंडिकूट, इसका इस्तेमाल किया और इस तरह केरल देश का पहला राज्य बन गया है जिसने अपने सभी चालू मैनहोलों को साफ करने के लिए रोबोटिक तकनीक का इस्तेमाल किया हो। इस रोबोट का नाम याद रखना बैंडिकूट है। इसे तिरुवनंतपुरम स्थित जेनेर रोबोटिक्स ने तैयार किया है। और आपको बता दूं, अभी इसने केरल स्टार्टअप मिशन के द्वारा आयोजित हडल ग्लोबल 2022 कॉन्क्लेव में केरल प्राइड पुरस्कार जीता था। अच्छा, दो तीन प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा इसी से संबंधित है। अभी तमिलनाडु ने अपने सेप्टिक टैंक साफ करने के लिए आईआईटी मद्रास की मदद से एक रोबोट तैयार किया था। उस रोबोट का नाम पूछना चाह रहा हूं मैं आपसे, तो आंसर होगा उसका होमोसेप। अब दूसरे प्रश्न का उत्तर दो। देश का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक टेक्नोलॉजी पार्क, जिसे कहेंगे आर्ट पार्क, ये कहां पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा बंगलुरु में। और बड़ा सिंपल प्रश्न है अब तीसरा वाला, कि इसरो ने आ, किस नाम से एक हाफ ह्यूमनॉइड रोबोट बनाया था गगनयान मिशन के लिए? तो आंसर होगा व्योमित्र। ये नाम याद रखना आप। और देखो केरल की बात है तो जरा मैप में केरल, इसकी कैपिटल तिरुवनंतपुरम है और भारत का पहला स्पेस टेक पार्क आपको यहीं मिलेगा। विक्रम साराभाई स्पेस स्टेशन आपको यहीं मिलेगा, आपको यहीं मिलेगा। केरल को गार्डन ऑफ स्पाइस मसालों का बाग भी कहा जाता है। मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन हो गए, गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। अभी हमने पढ़ा था क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट केरल हाईकोर्ट है। और अभी सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत के लिए स्वराज ट्रॉफी जीती थी कोल्लम ने। अभी केरल ने ही स्टाइपेंड योजना भी शुरू की है जिसमें जूनियर वकीलों को हर महीने तीन हजार रुपये मिलेंगे। और देश की पहली डिजिटल यूनिवर्सिटी ये बनी है केरल में। आदिवासियों को बुनियादी दस्तावेज प्रदान करने वाला देश का पहला जिला बना है केरल का वायनाड जिला। देश का पहला संविधान साक्षर जिला केरल का कोल्लम जिला बना। और केरल मनरेगा श्रमिकों को पेंशन देने के लिए कल्याण बोर्ड बनाने वाला पहला राज्य भी बना था। अभी देश का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य ये बना केरल। और अभी हमने पढ़ा था केरल का जो कुंभ लांगी गांव है ये भारत का पहला सैनिटरी नैपकिन मुक्त गांव बन गया। केरल हाईकोर्ट भारत का पहला पेपरलेस हाईकोर्ट बना। भारत का पहला जेंडर पार्क ये आपको केरल में मिलेगा। भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र आपको मिलेगा केरल में।
और विश्व का पहला ताड़ के पत्ते का पांडुलिपि संग्रहालय बना है केरल के तिरुवनंतपुरम में। अभी पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्र तट महोत्सव का आयोजन हुआ था केरल में। और केरल ने भारत का पहला सरकारी ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था, उसका नाम है सी स्पेस। अभी केरल सस्ती कीमत पर या यूं कहें कि मुफ्त में इंटरनेट उपलब्ध कराने के लिए कौन सी परियोजना शुरू करेगा, तो याद रखना के फोन, मतलब केरल फाइबर ऑप्टिक्स नेटवर्क। तो इन सभी कारण से अभी केरला न्यूज में था, तो ये सारे फैक्ट्स आप याद रखना, मैंने एक साथ आपको रिवाइज करा दिए इस प्रश्न में। अभी बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भाषा model L L A M A Llama इसको लॉन्च करने की घोषणा की? तो आंसर होगा मेटा। मेटा जिसे पहले फेसबुक के नाम से जाना जाता था, इसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भाषा मॉडल लामा लॉन्च करने की घोषणा की है। ये मेटा के द्वारा विकसित एक बड़ा भाषा मॉडल है जो चैट जीपीटी के समान है। और चैट जीपीटी के बारे में मैंने आपको बताया था, इसको माइक्रोसॉफ्ट ने लॉन्च किया था, आपको डिटेल में समझाया भी था। तो अभी उसी के तर्ज पे फेसबुक ने ये लामा को लॉन्च किया है। और इस मोड का मुख्य उद्देश्य क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में शोधकर्ताओं की, रिसर्चर्स की सहायता करना। और ये जो लामा है ये मेटा के द्वारा बनाया गया तीसरा बड़ा भाषा मॉडल है। पहला था गैलेक्टिका, दूसरा था ब्लेंडर, और अभी आपको याद होगा हमने पढ़ा था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित बार्ड चैटबॉट को लॉन्च किया था किसने? गूगल ने। तभी मैंने आपको चैट जीपीटी के बारे में समझाया था। चलो अभी एक प्रश्न का उत्तर और दो, किसने भारतीय भाषाओं को डिजिटल दुनिया में बढ़ावा देने के लिए प्रोजेक्ट एलोरा ये शुरू किया था? तो आंसर होगा इसका माइक्रोसॉफ्ट। देखो फेसबुक की बात करते हैं तो इसकी स्थापना होती है 4 फरवरी 2004 में, हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूएस में है और इसके फाउंडर और सीईओ मार्क जकरबर्ग है। और अभी कुछ समय पहले मेटा इंडिया की वाइस प्रेसिडेंट बनाई गई थी कौन? संध्या देवनाथन। तो ये ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी फरवरी 2023 में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने किस देश की सदस्यता को निलंबित कर दिया? तो आंसर होगा रशिया। तो अभी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने यूक्रेन युद्ध को लेकर के रशिया की सदस्यता को निलंबित कर दिया है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने कहा कि रशिया ने यूक्रेन पर अवैध, अकारण और अनुचित रूप से सैन्य आक्रमण किया, इसीलिए हम उसकी सदस्यता को रद्द कर रहे हैं। और अभी इसने साउथ अफ्रीका और नाइजीरिया को अपनी ग्रे लिस्ट में डाल दिया है और मोरक्को और कंबोडिया को सूची से हटा दिया है। अच्छा, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की बात करते हैं। इसकी स्थापना 1989 में पेरिस में हुई थी। जी सेवन देशों की बैठक में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका पेरिस फ्रांस में ही है। अभी इसके नए अध्यक्ष बने थे जो कि सिंगापुर से हैं, उनका नाम है टी राजा कुमार। इसके सदस्य देशों की बात करोगे तो 39 है। भारत इसका सदस्य है क्या? बिल्कुल है, और भारत 2010 में इसका सदस्य बना था। और अभी पिछले साल हम लोगों ने पढ़ा था कि जो पाकिस्तान है वो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट से बाहर आ गया है। ये दो तरह की लिस्ट जारी करता है, ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट। और अभी इसकी ब्लैक लिस्ट में शामिल होने वाला तीसरा देश कौन सा बना था मैं अगर पूछूं तो, तो म्यांमार बना था। पहले दो देश कौन से हैं जो ब्लैक लिस्ट में है, एक तो नॉर्थ कोरिया और एक ईरान। तो ये पॉइंट्स आप ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, फरवरी 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा बारिसु कन्नड़ दिमावा सांस्कृतिक उत्सव का उद्घाटन किया? तो आंसर होगा दिल्ली। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी 25 फरवरी 2023 को दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में बारिसु कन्नड़ दिमावा सांस्कृतिक उत्सव का उद्घाटन किया। तो कर्नाटक की संस्कृति, परंपराओं और इतिहास का जश्न मनाने के लिए उस उत्सव का आयोजन किया गया और ये प्रधानमंत्री के एक भारत श्रेष्ठ भारत के दृष्टिकोण के अनुरूप है। अच्छा, ये एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना की बात करें, ये कब और किसने शुरू की थी? मोदी जी ने इसको शुरू किया था कब? 31 अक्टूबर 2015 को, जिसका मुख्य उद्देश्य है विविधता में एकता की विचारधारा को बढ़ावा देना। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको रिवाइज कराता हूँ कुछ प्रमुख अभी उत्सव महोत्सव हमने हाल ही में मनाए एक आध महीने में, जैसे कि अभी अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कहाँ मनाया गया? हरियाणा के कुरुक्षेत्र में। लूसाफोन महोत्सव ये हम गोवा में मनाते हैं। अभी नागालैंड के कोहिमा में तीसरा ऑरेंज फेस्टिवल मनाया गया था। संगाई फेस्टिवल कहाँ मनाते हैं? मणिपुर में। अभी पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्र तट महोत्सव हमने मनाया केरल में। धानु जात्रा महोत्सव का आयोजन हुआ उड़ीसा में। चेर चेरा महोत्सव मनाया गया छत्तीसगढ़ में। अभी बिहू फेस्टिवल हमने मनाया असम में। और आठवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन हुआ भोपाल में। चलो बताओ, अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड मेले का भी आयोजन कहाँ हुआ? हरियाणा के फरीदाबाद में, जिसमें थीम State हमारे नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स थे, उत्तर पूर्वी राज्य और partner country Shanghai cooperation organisation के जो सदस्य देश हैं वो। अभी काला घोड़ा कला महोत्सव मना था मुंबई में और राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव इसका आयोजन हुआ अभी मुंबई में। तो ये अभी न्यूज़ में थे सारे के सारे, दो तीन महीने के अंदर जितने भी महोत्सव मनाए थे यहाँ पे हमने रिवाइज कर लिया। अभी हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किसने अर्जेंटीना ओपन 2023 का खिताब जीता? तो आंसर होगा कार्लोस अल्काराज। तो स्पेन के टेनिस प्लेयर हैं कार्लोस अल्काराज और अभी इन्होंने ब्रिटेन के कैमरून नॉरी को हरा करके अपना सातवां एटीपी टूर खिताब जीत लिया है। और कार्लोस अल्काराज का नाम आपने पिछले साल सुना होगा, जब 2022 में यूएस ओपन का खिताब इन्होंने जीता था, मेन सिंगल टाइटल जीता था इन्होंने। तो याद रखना, एक तो ये स्पेन के हैं, टेनिस प्लेयर हैं और अभी अर्जेंटीना ओपन 2023 का खिताब जीत लिया। और आपको पता है साल में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, Australian Open, French Open, Wimbledon Open और यूएस ओपन। यहां से ये STATIC प्रश्न बनता है कि कौन सा ग्रैंड स्लैम किस कोर्ट पे खेला जाता है, तो बड़ा आसान है, पहला और आखिरी वाला ऑस्ट्रेलियन और यूएस ओपन ये हार्ड कोर्ट पे होता है, फ्रेंच ओपन क्ले कोर्ट पे होता है और विंबलडन ओपन ये ग्रास कोर्ट पे होता है। अभी 2023 में बात करोगे तो ऑस्ट्रेलियन ओपन हो चुका है, उसमें वुमेन सिंगल टाइटल जीता था आर्यना सबालेंका ने बेलारूस की प्लेयर हैं ये। और मेन सिंगल टाइटल जीता था नोवाक जोकोविच ने, वो सर्बिया के टेनिस प्लेयर हैं। अच्छा, एक और क्वेश्चन याद रखो, अगर आपसे पूछा जाए कि बिली जीन किंग कप, और मैं आपको बता दूं इससे पहले फेड कप के नाम से जाना जाता था, महिलाओं का टेनिस टूर्नामेंट है ये, अभी इसको जीत लिया स्विट्जरलैंड ने। किसे हराया? ऑस्ट्रेलिया को हराया। कहां पे हुआ था? स्कॉटलैंड के ग्लासगो में। और वर्ल्ड टेनिस डे ये मार्च के पहले सोमवार को मनाया जाता है। तो ये पॉइंट्स आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में सात वर्ष के प्रिंस जिग्मे नामग्याल वांगचुक ये किस देश के पहले डिजिटल नागरिक बने हैं? तो आंसर होगा भूटान। तो भूटान के royal highness the Gyalsey Prince Jigme Namgyal Wangchuck ये Bhutan national digital identity mobile wallet के साथ जुड़कर के देश के पहले डिजिटल नागरिक बन गए हैं। इनकी उम्र केवल सात साल है। तो भूटान एनडीआई यानी कि भूटान नेशनल डिजिटल आइडेंटिटी ये नागरिकों को उनकी व्यक्तिगत जानकारी की गोपनीयता और सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए सुरक्षित तकनीक का उपयोग करता है। देखो, भूटान की कैपिटल थिम्पू है, करेंसी भूटानी अंगुलट्रम है या भारतीय रुपया भी चलता है। और वहां के किंग कौन है? जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक। अच्छा, इसी तरह से अगर मैं आपसे पूछूं कि देश का पहला पूर्ण डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य कौन सा बना, तो आंसर होगा केरल। अगर पूछे कि देश का पूर्ण डिजिटल साक्षरता वाला पहला ग्राम पंचायत कौन सा बना, पुल्लमपारा ग्राम पंचायत, ये भी केरल में है। और देश की पहली डिजिटल जस्टिस क्लॉक का उद्घाटन कहां पे किया गया, तो फिर आप आंसर करोगे गुजरात हाईकोर्ट में। तो याद रखेंगे ये पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, मैं आपको जो साथ के साथ रिवाइज करा रहा हूं, इस तरह के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। बढ़ते हैं आगे। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आपको बता दूं, ये जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं इनका क्विज भी बना करके अपलोड किया जाएगा आपकी CRACK EXAM Application में, ताकि वीडियो देखने के बाद आप इनकी वहां जाकर के प्रैक्टिस कर सकें। क्योंकि चीज़ों को पढ़ के रखना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, साथ के साथ आपको उनको रिवाइज भी करना पड़ेगा। और उसी के लिए मैं क्विज बना रहा हूं ताकि बार बार वीडियो खोल के आपको ज़्यादा समय नहीं देना पड़े। जल्दी से Application खोलोगे, दो मिनट में क्विज लगाओगे और अपना दूसरा काम करने लग जाओ। PDF भी आपको वहीं पे मिल जाएगी। और सेशन अच्छा लगे, मेहनत अच्छी लगे तो इस वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसे लाइक करके आप हमारी मेहनत को अप्रिशिएट कर सकते हैं और मुझे मोटिवेट करने के लिए, ताकि मैं आप लोगों के लिए और ज़्यादा दिल से मेहनत कर सकूं और अच्छा अच्छा कंटेंट तैयार करूं। आप इसे अपने दोस्तों के साथ, अपने सभी स्टडी ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा। अभी हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन विश्व कप 2023 में 10 मीटर एयर राइफल में किसने गोल्ड जीता? तो आंसर होगा रुद्रांश पाटिल ने। अच्छा, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन विश्व कप 2023 की बात करें, इसका आयोजन कहाँ हुआ? इजिप्ट की कैपिटल काहिरा में, जिसमें पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में रुद्रांश पाटिल ने गोल्ड मेडल जीता है। तो इनका नाम याद रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
चलिए फिर बताइए, अभी फरवरी 2023 में महानिदेशक गुणवत्ता आश्वासन के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया? तो आंसर होगा आर एस रीन ने। तो अभी lieutenant general R S Reen ने डायरेक्टर जनरल क्वालिटी अश्योरेंस का पद संभाला है। डायरेक्टर जनरल क्वालिटी अश्योरेंस ये रक्षा मंत्रालय के रक्षा उत्पादन विभाग के अधीन कार्यरत एक अंतर सेवा संगठन है। आप जानते हो अभी नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने थे? इंपॉर्टेंट नाम है बीवीआर सुब्रमण्यम। और table tennis federation of India की पहली महिला अध्यक्ष हैं ये मेघना अहलावत। और national highways authority of India के अध्यक्ष बने थे संतोष कुमार। अब हम क्या करेंगे? अब हम कल के Current Affairs का क्विक रिवीजन करेंगे। और अगर कोई नए स्टूडेंट्स हैं तो उन्हें बता दूं, उसके बाद हम 2022 के top 10 इंपॉर्टेंट Current Affairs का क्विक रिवीजन करेंगे और उसके बाद फाइनली आपका टेस्ट होगा। टेस्ट किस चीज का? प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का। टॉप 5 STATIC प्रश्न होंगे उसमें और टॉप 5 साइंस के प्रश्न होंगे। और मैंने आपको बताया ये जो प्रीवियस ईयर EXAMS के क्वेश्चंस होंगे ये 2021 और 2022 में जो आपके EXAMS हुए हैं वहीं से मिलूंगा, मतलब लेटेस्ट एग्जाम वाले प्रश्न पूछूंगा ताकि आपको एग्जाम का जो लेटेस्ट पैटर्न चल रहा है उससे आप रूबरू हो पाए, अपनी तैयारी को देख पाए कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। तो टाइम वेस्ट नहीं करते, स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रश्न है, रक्षा सचिव का कार्यकाल भी अक्टूबर 2024 तक बढ़ा दिया गया, नाम बताओ। अरबाने गिरिधर। फिर बताओ 2024 से लेकर 2027 तक चार साल के लिए जेनेवा में इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बाहरी लेखा परीक्षक के रूप में किसे चुना गया? हमारे कैग को, गिरीश चंद्र मुर्मू। फिर बताओ अभी एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2022 का खिताब किसने जीता? सज्जन जिंदल ने। फिर बताओ अभी भारत और किस देश के बीच में एफ इंडेक्स 2023 का आयोजन होगा? तो आंसर होगा अफ्रीका। एएफ मतलब ये अफ्रीका हो गया, मार्च में होगा ये। कहां पे होगा? पुणे के औंध सैन्य स्टेशन में। फिर बताओ केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस 24 फरवरी को मनाया। और अब बताओ किसने अंतरिक्ष में फंसे अंतरिक्ष यात्रियों को वापस लाने के लिए एक खाली सोयूज अंतरिक्ष यान को सफलतापूर्वक लॉन्च किया? तो रशिया की स्पेस एजेंसी है रॉसकॉस्मोस। फिर बताओ अभी किसे अपना सोशल स्टॉक एक्सचेंज लॉन्च करने के लिए सेबी की मंजूरी मिल गई? National stock exchange. फिर बताओ अगस्त 2023 में मालाबार नौसेना अभ्यास का आयोजन ये कहां पे होगा? ऑस्ट्रेलिया में। फिर बताओ 700 अंतरराष्ट्रीय विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज बने हैं टिम साउदी, वे किस देश के हैं? न्यूजीलैंड। और फिर बताओ सर्जियो रामोस ने संन्यास की घोषणा कर दी, उनका संबंध किस खेल से? फुटबॉल से। अब 2022 के top 10 इंपॉर्टेंट Current Affairs ये रहे आपके सामने। तो इसमें पहला प्रश्न पूछ रहे हैं अभी वीर बाल दिवस ये हमने कब मनाया? 26 दिसंबर को। अगला प्रश्न है तीसरे ASEAN Bharat grassroot innovation forum 2022 में भारत के किस इनोवेटर को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया? शालिनी कुमारी को। फिर बताइए अभी दिसंबर 2022 में किस स्कॉर्पियन पनडुब्बी को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया? तो आंसर होगा वागीर को। और इस तरह से टोटल छह शामिल होनी है, ये पांचवें नंबर की है, जो छठी होगी वो वागशीर होगी, ये भी ध्यान रखना। अगला प्रश्न है किस राज्य ने केंद्र की तर्ज पर मुख्यमंत्री आवास योजना शुरू करने की घोषणा की? तो आंसर होगा हरियाणा। फिर बताइए अभी दिसंबर 2022 में वियतनाम के हनोई में किस भारतीय वैज्ञानिक को विन फ्यूचर स्पेशल प्राइज से सम्मानित किया गया?
प्रोफेसर थलप्पिल प्रदीप को। अगला प्रश्न है, दिसंबर 2022 में सामाजिक उपलब्धि के लिए टैगोर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? एस के रॉय को। फिर बताइए, अभी सुशासन दिवस कब मनाया? 25 दिसंबर को। फिर बताओ, वर्ष 2021-22 में वैश्विक स्तर पर सर्वाधिक चीनी उत्पादन और निर्यात करने वाला देश कौन सा है? भारत है। चलिए फिर बताइए, फोर्ब्स की दुनिया की सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला एथलीटों की वार्षिक सूची आई, उसमें टॉप 25 में शामिल होने वाली एकमात्र भारतीय खिलाड़ी कौन है? पीवी सिंधु है। और बताओ 2022 का एकलव्य पुरस्कार ये किसे सम्मानित किया गया? स्वस्ति सिंह को, साइकिलिस्ट है ये। अब आपका टेस्ट होगा, तैयार हो जाए। तो इसमें पहला प्रश्न है, जैन धर्म के पहले तीर्थंकर कौन थे? तो आंसर होगा ऋषभदेव। और अंतिम तीर्थंकर पूछेंगे तो महावीर थे, भगवान महावीर। अगला प्रश्न देखो कि कौन सा नृत्य उत्तर भारत से संबंधित है? बड़ा सिंपल प्रश्न पूछा है तो, और ये एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है, देखो 2022 में पूछा गया था SSC सीएचएसएल में, तो कथक आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार निम्नलिखित में से किस संस्था के द्वारा दिया जाता है? अब लेटेस्ट एग्जाम में आए हुए प्रश्न जो मैं आपको करा रहा हूं उसका बेनिफिट यही है, आपको पता चलेगा आजकल पैटर्न क्या चल रहा है एग्जाम में, किस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। देखो पूछ लिया किस संस्था के द्वारा दिया जाता है, तो संगीत नाटक अकादमी के द्वारा दिया जाता है। देख सकते हो कब गठित किया गया था, 1953 में, और 40 वर्ष से कम उम्र के कलाकारों को ये पुरस्कार दिया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, कलेमा मणि पुरस्कार ये भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में दिए जाते हैं? तो तमिलनाडु में दिया जाता है। ये तमिलनाडु का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। और पूछे किस क्षेत्र में, तो कला के क्षेत्र में दिया जाता है। पहली बार 1954 में दिया गया था। देखो इस तरह से सारी जानकारी है, बिल्कुल शॉर्ट में मैं आपको एक्सप्लेनेशन के फॉर्म में भी देने की कोशिश कर रहा हूँ। और यहाँ पे देखो पॉसिबल नहीं हो पाएगा टाइम की कमी के कारण कि सारा एक्सप्लेनेशन हर क्वेश्चन का मैं आपको दूं, क्योंकि मेरा टारगेट यही है 20 से 25 मिनट के अंदर अंदर मैं आपको daily current affairs भी पढ़ाऊं, वो भी डिटेल में STATIC के साथ पुराना रिवीजन कराते हुए, लास्ट डे के Current Affairs का क्विक रिवीजन भी कराऊं, उसके बाद लास्ट सिक्स्थ मंथ के टॉप 10 Current Affairs का भी क्विक रिवीजन कराऊं, और ये आपके सामने ये टेस्ट सीरीज चली रही है। और इतना सब मुझे लेकर के चलना है 25 मिनट के आसपास, ताकि आपको केवल Current Affairs के लिए एक एक घंटा खराब ना करना पड़े और आपकी प्रैक्टिस बने रहे। भाई आज आपने ये प्रश्न पढ़ लिया तो हो सकता है 10 दिन बाद भूल जाओ, तो उसके लिए इन सभी प्रश्न की, चाहे 5 STATIC डेली डाल रहा हूं, 5 साइंस के डेली डाल रहा हूं मैं, और ये पांचों के पांचों आपकी क्विज भी मैं डाल रहा हूं। तो क्विज लगाएं आप, क्विज जैसे आप खोलेंगे crack exam application, previous year questions, PYQ static, PYQ science, ये फोल्डर आपको दो दिख जाएंगे, वहां पे आपको क्विज मिलेगी और हर क्विज का एक्सप्लेनेशन वहां के सॉल्यूशन में आपको मिल जाएगा। आराम से जिस भी प्रश्न का एक्सप्लेनेशन आप पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न पूछ रहे हैं कि किस क्षेत्र में कालिदास सम्मान नहीं दिया जाता है, तो आंसर होगा कठपुतली के खेल में। ये भी अच्छा प्रश्न है। देखो तो आप कह सकते हो शास्त्रीय संगीत में ये दिया जाता है, शास्त्रीय नृत्य में और प्लास्टिक कला में भी ये दिया जाता है।
तो ये आपके टॉप फाइव STATIC प्रश्न हो गए। अब साइंस के प्रश्नों पे चलते हैं। इस प्रश्न में पूछ रहे हैं माइटोकॉन्ड्रिया ये शब्द किसके द्वारा दिया गया? तो आंसर होगा कार्ल बेंडा। याद रखना माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका का बिजली घर भी इसे कहा जाता है। प्रश्न ऐसे भी बन सकता है, ध्यान रखना, अच्छी लाइन है ये। अगला प्रश्न है, डीएनए मुख्य रूप से कोशिका यानी कि सेल में किस जगह संग्रहित होता है? तो आंसर होगा न्यूक्लियस, केंद्रक में। अगला प्रश्न है, आंख की पुतली का आकार ये किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है, कंट्रोल होता है? तो आंसर होगा आयरिस। 2021 में पूछा गया था यह प्रश्न। अगला प्रश्न है, छोटी आंत में मौजूद हजारों उंगली जैसी उद्वृद्धि को क्या कहा जाता है? तो आंसर होगा विलीज। ये प्रश्न तो आता भी होगा आप लोगों को। अगला देखते हैं, मानव शरीर के किस भाग में आपको सुपीरियर रेक्टस मिलेगा? तो आंसर होगा नेत्र में, आंखों में। ये आंखों की ही एक मांसपेशी होती है और आंखों को ऊपर की ओर बढ़ाने में कंट्रोल करती है। ये तो जिसने पढ़ा होगा ये लाइन, ये वही बच्चा कर पाएगा। तो ये था आज आपका सेशन। अब होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था दुनिया का सबसे लंबा कैलीग्राफिक म्यूरल का निर्माण ये कहां पे किया गया? तो आंसर होगा सऊदी अरब में। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। और हाँ, 25 फरवरी के daily current affairs क्विज के रिजल्ट हमारे पास आ चुके हैं। इसमें टॉप फाइव स्टूडेंट्स की बात करें तो टॉप किया है लक्की ने, कॉन्ग्रेचुलेशन लक्की। उसके बाद स्मिता है, आदित्य है, कैप्टन एमवी है और दीपा है। आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन। बाकी तो मैं सबसे कहूंगा कि क्विज तो आप सब लोग लगाया करें। क्विज लगाने से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और जो आप चीजें भूल जाते हो वो आपकी समस्या दूर हो जाएगी। तो जो आज हमने Current Affairs पढ़े उनका तो क्विज मिलेगा ही सही, साथ में पांच छह क्वेश्चन में पुराने महीनों के भी तो ऐड कर रहा हूं, उनका भी तो साथ के साथ धीरे धीरे आपका रिविजन होता चलेगा। बेनिफिट ही बेनिफिट है बाबू भैया, क्विज लगाया करें। CRACK EXAM Application का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना और शेयर भी कर देना। Thank you.